तो आज देखते हैं overlap and add method आपको बुला कि find a linear convolution using the overlap and add method तो यह बहुत easy sum है आपको 10 mark के लिए exam में आ सकता है तो इसमें overlap and add method से solve करने के लिए आपको बस 3 parameter define करने के जो है l, m and n जो n जो होता है वो number of terms in a sequence रहते है यह जो number of terms कितने terms आपको लेने के depends upon u रहते है तो आप यह मतल convolution करके आपको जो जितने terms जितने terms का convolution चाहिए उतना terms आपको यह पर defend करना है तो आप 2 term का भी लेखते हो, 4 का भी लेखते हो, 6 का भी लेख सकते हो तो 2 का लेखते हो, information loss हो सकता है 6 और 8 में आपको complexity बढ़ सकता है तो 4 is the best to choose, तो आप n is equal to 4 ले लो उसके बाद आपको m जो m is equal to smallest signal, अभी 2 signal available है, x of n and h of n, x of n तो बहुत बढ़ा है, h of n ही चोटा है, तो h of n गया रहता है, चोटा signal, तो चोटा signal का length, smallest signal length क्या है, that is equal to 3, तो m is equal to 3, वो आप decide नहीं कर सकते है, यह signal के उपर से आता है, h of n is the smallest signal, और उसका length कितना है 3, 1, 2 and 3, उसका length कितना हो गया 3, क दूसरा value जो यह l, वो आपको formula से calculate करने का है, so l is equal to n minus m plus 1, यह उसका formula हो गया, l is equal to n minus m plus 1, तो n का value कितना है 4, उसके बाद m का value 3 plus 1, that is equal to 2, तो यह जो 2 जो आया है, वो आप, जो x of n को आप, डिवाइड करोगे, 2, 2 के sequence में, मतलब अगर new sequence बनेगा अपना, x1 of n, तो उसम यह x of n से 2 value उटाने का, जितना l यह उतना value उटाने का, तो 1 and 2, तो x of n में 1 and 2, लेकिन signal अपना कितना digit का चाहिए, 4 का signal चाहिए, तो 1 and 2, 2 तो signal हो गया, और बाखी के लिए 0 add करतेगे, तो 2 0 add करतेगे, तो total अपनों का l कितना चाहिए, 4 चाहिए था, signal आ गया है, हम minus 1 and 2, minus 1 and 2, और फिर बाखी 2 0 add करने के, वो भी end में पर करने के, similarly x 3 of n आगे है आपका, x 3 of m ने क्या हैगा, 3 n minus 2, 3 minus 2, 0, 0, similarly 3 n minus 2 के बाद, minus 3 minus 1, minus 3 minus 2, और फिर इसका, उसका आगे का भी करता जाने का, आपको सेम, सेम मेतर से, x 5 आएगा, x 5 of n आगया, 1, 1, 0, 0, 0, similarly x 6 of n, will be equal to, 2, minus 1, 0, 0, similarly x 5 of n आगे हैं, x 5 of n आगे हैं, x 5 of n में सिर्फ 3 e point 1, 2 and 3, तो total signal अपने चार चार नंबर का चाहिए, तो चार, चार के लिए, और एक जिर्फ एड करना करेंगा, तो total 1, 2, 3, 4, तो यह होगे है, चार, चार, डिजिट का नंबर होगे, सिगनल होगे, 1, 2, 3, 4, चार पॉइंट का सिगनल होगे, h of n is equal to 1, 2, 3, and then 0 एड किया, तो चार पॉइंट का सिगनल होगे, अब यह आपको कुछ नहीं करने का है, सिर्फ इसका multiplication करने का है, matrix multiplication करने का है, और उसके बाद जो आपका value आएगा, that is equal to your convolution बस उसको आपको add करने का है, वो add कैसे करने का हम आपको बताते हैं, फिर्स सिगनल x1 of n और होगे h of n, similarly आपको x2 of n, x3 of n, x4 of n, up to x6 of n आगे, तो हरे की लिए same method follow करने का है, x1 of n into h2 of n आपको दोनों का convolution निकल लेगा है, that is x1 of n, convolution with h of n, यह आपको भी निकल लेगा है, यह आपको लेगा y1 of n, similarly आपको y2 of n निकल लेगा है, y3 of n निकल लेगा है, तो x1 of n into h2 of n, convolution आपको इसे निकल लोगे, उसके लिए method है, matrix method, तो matrix method बहुत easy है, 1, 2, 0, 0, as it is, आप एक matrix में लिख दो, 1, 2, 0, 0, उसके बाद यह 0, यहाँ पर starting में लेके आओ, तो यह कैसे लिख सकते 0, 0 के बाद आपको 1, 2, 0, आपको इसे लिख सकते 0, 0, 1, 2, same method follow करनेगा, आपको 2 opposite उपर हैगा, और as it is, उपर से लिखनेगा, 2 as it is, उपर लिख दिया, और फिरी जहाँ से निचे आगे, 001, तो यह हो गया, आपका normal matrix हो गया, और इसको आपको multiply करनेगा, with h of n, h of n के 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0, तो यह हो गया, y1 of n, that is x1 of n, हमने matrix method में ऐसे लिखा है, आपको जैसे बता है था, और वो हमने रफ कर दिया, आपको समझने के लिए, 1, 2, 3, 0, यह हो गया, h of n, अभी इनका क्या से कहा है, matrix multiplication करनेगा है, और जो answer आएगा, वो रहेगा, y1 of n, so matrix multiplication कैसे करनेगा, यह column into, sorry, यह row into this column as it is, मतलब 1 into 1, 1, plus 0, plus 0, plus 0, plus 0, so इसका answer आएगा 1, similarly 2 into 1, 2, 2 into 1, 2, plus 2 into 2, 2 into 1, 2, that is plus 2, plus 0, plus 0, plus 0, again, 0 into 1, 0, plus 0, plus 2 into 2, 4, plus 3 into 1, that is 3, plus 0, इसका answer के लिए, 0 into 1, 0, 0 into 2, 0, 2 into 3, 6, 6, 2 into 3, 6, and 1 into 0, that is 0, यह आपका answer आगे है, जो है, h of y1 of n है, y1 of n है, y1 of n है, y1 of n है, is equal to 1476, यह आपे है, y1 of n है, y1 of n है, y1 of n है, y2 of n है, calculate करने का है, y2 of n कैसे calculate कर सकते हो, आप, similarly x2 of n, convolution, n point convolution, h of n, h of n तो सब में सेम रहेगा, similarly y3 of n आएगा, आपका, x3 of n, convolution, h of n, similarly आपको y4, y5 and y6 आएगा, यह आपको calculate करने का है, same method से, तो इस तरह से आपको y1 of n, y2 of n, y3 of n, y4 of n, y5 and y6 of n आपको आगे, तो बस आपको बस यह add करने का है, यह तो हो गया, overlap, overlap method हो गया, इसको add भी करने का है, overlap method से add करने का है, so उसके लिए बस आपको एक ऐसे graph में लिखने का है, जो आप एड कर सकते हो, अपना तो सी, l is equal to 2 link तो आपको 2 as it is, लिखने का है, बाकी का जो 2 हो add करने का है, we have taken l is equal to 2, so l is equal to 2 हो इसका मतलब, के लिए जोट इंश्य दो है वो एक मैं करने के बाक्वित नेक्स नेक्सरे दो और इसके साथ उसके लिए आप यह ऐसे दिख सकते हो वान फॉर सबें चाहिए तो पहले दो केसे लिए लेकिस दो रहेंगे उसके बाद वारे दों के एसे निख दिया तो यह 1 & 4 एसी जाएगा 1 & 4 एसी जाएगा और यह लाज के दो इंद को जो एडिशन होगा 7-1 that is equal to 6 and 6 plus 0 that is equal to 6 and 1 & 6 ए उसके वो भी वापस overlap हो जाएंगे इसके साथ 3 & 4 के साथ 5 & 6 आगे आ जाएंगे तो यह इसे निख सकते 3,4,5,3,3,4,5 &-6 तो इन दोजों का overlap हो रहा है वापसे 3 plus 1 that is equal to 4 and then again 6 plus 4 that is equal to 10 and then 5 & 6 का आगे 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 साथ 5 &-7 के साथ 5 &-3 that is equal to 2 &-6 &-7 इन का एडिशन हो गया माइनस 13 & similarly आपको लास तक लास तक करने कहें तो आपको जो लास भी सिगनल आगे that is equal to y of n के सिगनल आपको लास तक आजाएगा so y of n आपको कैसे calculate करना समझ में आई हो गया फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे क्या था यह 1 as it is आएगा निचे फिर 4 as it is निचे आएगा similarly 7 minus 6 इंदन होगा addition होगा 7 minus 7 minus 1 that is equal to 6 1 plus 1 plus 3 is equal to 4 6 plus 4 is equal to 10 5 5 minus 3 that is equal to 2 6 minus 7 that is minus 13 minus 11 minus 11 plus 1 that is equal to 10 minus 33 that is equal to 0 5 plus 2 7 3 plus 3 6 4 as it is and minus 3 also as it is 4 and minus 3 तो यह होगा आपका y of n तो यह होगा आपका y of n जो आपका overlap and add method से आपका convolutional thank you